नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है हमारे vacancy era education में। तो दोस्तों आज हम एक और अच्छी अपडेट आप लोगों के लिए लेके आए हैं। आ, वो स्टूडेंट ज़रूर देखेगा जो अप्रेंटिस करने के लिए इच्छुक है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी अच्छी अपडेट है, 800 से अधिक वैकेंसी हुई है इसमें और अप्रेंटिस करने वाले स्टूडेंटों के लिए 10वीं, 12वीं और ITI वाले स्टूडेंट इसमें भाग ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें सूरत नगर निगम से टेक्निकल पोस्टें हैं। इसमें जो आपके पास ट्रेड होगी वही स्टूडेंट इसमें आवेदन करेगा। आवेदन करने की प्रक्रिया बात करें, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से इसे जमा करवा सकते हैं। आपके पास इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का पता होना चाहिए, जब भी आप इसमें जमा करवा पाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस अपडेट को। जिन्होंने अभी तक भी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिएगा। और मैं आपको आज की अपडेट देने वाला हूँ, बहुत अच्छी अपडेट है अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो। अगर दोस्तों आप अप्रेंटिस के लिए इच्छुक हैं, सूरत नगर निगम में अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो 800 पदों के रिक्त विवरण है। 30 सितंबर से पहले आप सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन और मेल के जरिए दोनों तरीके से कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें, एकदम सीधा होगा। इसमें मेरिट लिस्ट के अनुसार आपको चयनित किया जाएगा। चयनित करने के बाद आपको सिलेक्शन दिया जाएगा। हो सकता है आपको इसमें परमानेंट भी रखा जाए बाद में, 1 ईयर के बाद। तो यहाँ पर आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। आप भारत में किसी भी राज्य के रहने वाले हो, चाहे गुजरात के हो या फिर राजस्थान, हरियाणा, किसी भी क्षेत्र के हो, पर आपको ध्यान रखना होगा, आप अगर गुजरात के हैं तो आपको किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होगी, लेकिन अगर आप अदर राज्य के होंगे स्टूडेंट तो आपको यहाँ की बेसिक लैंग्वेज का ज्ञान होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें नौकरी कर पाएंगे, अन्यथा आप इसमें आवेदन भी मत कीजिएगा। आगे हम बात करें यहाँ पे ट्रेड के ऊपर कौन से स्टूडेंट कौन से ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख है 30 सितंबर, एक बार फिर से ध्यान दे लीजिएगा। सूरत नगर निगम की हम बात कर रहे हैं, जिसमें ट्रेड अप्रेंटिस के लिए 800 पदों की वैकेंसी अपडेट हुई है। इलेक्ट्रिकल की बात करें, इसमें करीबन 60 पोस्टें हैं। वायरमैन की 120 के आसपास है। फीडर की बात करें तो 20 पोस्ट इसमें दी हुई है। और चिकित्सा क्षेत्र की बात करें, जिनके पास नर्सिंग वगैरह है वो भी इसमें आवेदन कर सकते हैं 10वीं से। और कंप्यूटर ऑपरेटर जिनके पास कंप्यूटर का ज्ञान है वो भी 80 पोस्टों के लिए आवेदन कर सकता है। लेखापाल की बात करें तो 150 है। वितरित यानी कि जो अकाउंटेंट होते हैं उनकी बात करें 10 पोस्ट हैं। असिस्टेंट की और संचालक की 100 पोस्टें इसमें दी हुई है। तो ऐसे करके सभी पोस्टों का आंकड़ा लगभग 800 के आसपास हो जाएगा और आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट होगी। आगे हम बात करें सैलरी की, तो दोस्तों आपको 1 ईयर तक सैलरी दी जाएगी पर मंथ के रूप में। यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंटों को आठ सौ पचास रुपये के रूप में दिए जाएंगे, जबकि वायरमैन के स्टूडेंटों के लिए करीबन 850 दिए जाएंगे और फीडर वाले स्टूडेंटों को सात सौ सत, सात सौ, सात हज़ार सात सौ रुपये दिए जाएंगे। और इसी दौरान हम बात करें कंप्यूटर ऑपरेटर की 7000 से 700 रुपये, लेखापाल के अकाउंटेंट की बात करें 9000 रुपये, कंप्यूटर ऑपरेटर की बात करें तो 9000 रुपये। तो यानी कि सभी पोस्टों के अनुसार आपको सैलरी भी निर्धारित की हुई है।
बात हम करें इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन की, तो दोस्तों इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है पर वो अलग लैंग्वेज में, गुजराती लैंग्वेज में। आपको गुजराती, मैंने पहले ही कहा था आपको गुजराती लैंग्वेज आना ज़रूरी है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, अन्यथा आप इसमें नहीं कर पाएंगे। खासकर ये गुजरात के रहने वाले स्टूडेंटों के लिए अच्छा मौका है। अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो वन ईयर के लिए आप सूरत नगर निगम में कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।